hemant soren को पांच दिन की रिमांड पर ईडी रख सकती है। पीएमएलए कोर्ट में यहां पर सुनवाई हो रही थी और hemant soren को अब पांच दिन की रिमांड पर ईडी की टीम रखने वाली है। ये बड़ी जानकारी इस वक्त मिल रही है झारखंड से। पांच दिन की रिमांड बढ़ा दी गई है पीएमएलए कोर्ट की तरफ से और hemant soren अब और पांच दिन ईडी की कस्टडी में रहने वाले हैं। hemant soren की जो मुश्किलें हैं वो तेजी से बढ़ रही है। कल ही देर रात जब उनकी गिरफ्तारी हुई उसके बाद कोर्ट में अर्जी उनकी तरफ से लगाई गई थी और पीएमएलए कोर्ट में उनकी पेशी हुई थी। ये तस्वीर आप देख लीजिए, पेशी के वक्त की है। ईडी की तरफ से दस दिनों की रिमांड की मांग रखी गई, लेकिन कोर्ट ने फिलहाल पांच दिन की रिमांड दिया है ईडी की टीम को। यानी hemant soren से कस्टडी में ईडी की रख करके अब पूछताछ होगी। अगले पांच दिनों तक hemant soren ईडी की कस्टडी में होंगे। सर्वेश, क्या जानकारी और आपके पास?
दस दिन दस दिन है संजय, दस दिन है क्या?
ये बड़ी जानकारी इस वक्त मिल रही है। झारखंड से hemant soren की पांच दिन की कस्टडी बढ़ाई गई है। कल देर रात उनकी गिरफ्तारी हुई, उसके बाद ईडी की टीम की तरफ से आ, उनकी कस्टडी की मांग की गई थी, जिसमें यह अवधि दस दिन का बताया गया। लेकिन बड़ी जानकारी जो निकल करके सामने आ रही है, hemant soren को पांच दिन की रिमांड पर रखेगी ईडी की टीम। ईडी की जो बात है वो पूरी तरीके से नहीं मानी गई है, क्योंकि जो सूत्रों के हवाले से जानकारी मिल रही थी उसके मुताबिक कुल दस दिन की मांग ईडी की तरफ से की गई थी, लेकिन अब ईडी की कस्टडी में अगले पांच दिनों तक hemant soren रहने वाले हैं। ईडी की टीम अपनी कस्टडी में hemant soren को रखेगी और पूछताछ करेगी। यानी जो मुश्किलें हैं वो धीरे धीरे और ज्यादा hemant soren के लिए बढ़ती जा रही है। लेकिन।